त्योहार हो या घर में मेहमान आने वाले हों, मीठा तो बनता ही है। आज हम बनाएंगे घर पर बहुत ही आसानी से Halwai Jaisi LachedarRabdi. बनाना इसे बहुत ही आसान है। इसे हम सिर्फ दूध के साथ बनाएंगे और हलवाइयों वाला सीक्रेट भी अपनाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे निवेदन है, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को Like, Share और आपके अपने यूट्यूब चैनल Maa ki rasoi Anju को जरूर सब्सक्राइब करें। रबड़ी बनाने के लिए एक भारी तले की कढ़ाई लेंगे, इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी ताकि कढ़ाई के तले में दूध लगे ना। इसे चारों तरफ घुमाते हुए दूध डालेंगे। रबड़ी बनाने के लिए हमने डेढ़ किलो दूध लिया है। मैंने यहाँ पे गाय के दूध का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो भैंस का दूध भी ले सकते हैं। हमने यहाँ पे पहले दूध को उबाला नहीं है, डायरेक्ट ही हम कच्चे दूध का इस्तेमाल कर रहे हैं। दूध को उबालने से इसमें मलाई आ जाती है तो दूध कम गाढ़ा रहता है, इसीलिए हमने कच्चे दूध का इस्तेमाल किया है। दूध में उबाल आने लगा है तो इसे बीच-बीच में कड़छी से इस तरह चलाते रहेंगे। यहाँ पे कुछ रेशे केसर के लिए इसमें गर्म दूध डाल देंगे। केसर से इसका कलर और फ्लेवर दोनों ही अच्छे हो जाएंगे। अगर है तो डालें, ना हो तो ना डालें। आप डालेंगे वो सीक्रेट चीज़ जिसे हलवाई ज़रूर डालते हैं, एक चम्मच दही। इसे हम दो बार में आधा आधा करके डालेंगे। हम दूध को ही उबाल उबाल के इस रबड़ी को बनाएंगे तो ये बिल्कुल मावे जैसी लगेगी, रबड़ी जैसी नहीं लगेगी। इसलिए इसे दानेदार और लच्छेदार बनाने के लिए एक चम्मच दही डालना ज़रूरी है। आप देख पा रहे होंगे दूध पहले से ज़्यादा गाढ़ा हो गया है, लेकिन हमें इसे अभी और उबालना है। आप इसमें बची हुई वो आधा चम्मच दही डाल देंगे। अगर आप भी इस आसान टिप को अपनाएंगे तो आपकी रबड़ी भी गाढ़ी, मलाईदार, LachedarRabdi बनके तैयार होगी। दूध को कड़छी से लगातार चलाते रहेंगे। इसके किनारों में जो मलाई जमेगी इसे भी कड़छी से हटा के दूध में मिला लेंगे। देखिए पहले से दूध कितना गाढ़ा हो गया है और जो हमने इसमें एक चम्मच दही मिलाई है उसकी वजह से एकदम दानेदार रबड़ी हमारी बनके तैयार हो रही है। अब इसमें केसर वाला दूध डाल देंगे। आप चाहें तो यहाँ पे आधा चम्मच इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं। इसे डालते हुए दूध में मिक्स कर देंगे। अब इसे कड़छी से चलाते हुए मिक्स करेंगे। घर में आप कोई भी मिठाई बनाएं या कुछ भी बनाएं, थोड़ी सी मेहनत तो होती है, लेकिन मन को तसल्ली और खुशी भी महसूस होती है। यहाँ पे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, इन्हें बारीक काट लिया है। इसमें हमने थोड़े से बादाम लिए हैं, थोड़े से काजू और थोड़े पिस्ता लिए हैं। आप अपनी पसंद के हिसाब से या जो भी घर में हो ड्राई फ्रूट्स उन्हें डाल सकते हैं। अगर ना हो तो आप इनके बगैर भी रबड़ी बना के तैयार कर सकते हैं। इन्हें इसमें चलाते हुए मिक्स करेंगे। मैं वीडियो ऑन करना भूल गई थी। मैंने यहाँ पे छः चम्मच चीनी डाली है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अभी हमें इसे और पकाना है क्योंकि चीनी भी इसमें जाके पिघलेगी। अभी हमें इसे लगातार चलाते हुए और भी भूनना है।
और इसमें दानेदार लच्छे बनकर तैयार हुए हैं। इसके किनारों में जो मलाई जम रही है, इसे भी कड़छी से साथ में खुरचते रहेंगे। यहाँ पर गैस को बंद कर देंगे। अभी आपको रबड़ी पतली लग रही होगी, लेकिन इसे ठंडा होने के बाद ये गाढ़ी हो जाएगी। इसे ढक के ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। थोड़ी देर बाद देख लेते हैं। देखिए हमारी कितनी परफेक्ट LachedarRabdi बनके तैयार हुई है। रबड़ी को अगर आप ज़्यादा गाढ़ा करेंगे तो बिल्कुल मावे जैसी लगेगी। रबड़ी में हल्का हल्का दूध रहेगा। रबड़ी ऐसे ही अच्छी लगती है। आप इसे जलेबी के साथ या अपनी पसंद की किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं, या इसे ऐसे ही खाएंगे तो भी ये बहुत अच्छी लगेगी। इसे बनाना भी बहुत आसान है। आप बहुत ही आसानी से बिल्कुल हलवाई जैसी गाढ़ी लच्छेदार मलाईदार रबड़ी बना के घर पे तैयार कर सकते हैं। और हमने इसमें अलग से कोई ऐसी चीज़ नहीं डाली जिसे आप व्रत में ना खा सकें, इसलिए आप इसे व्रत में भी खा सकते हैं। कटे हुए पिस्ते से इसे गार्निश करेंगे, इससे ये देखने में बहुत ही अच्छी लगेगी। आप चाहें तो इसे बादाम से भी गार्निश कर सकते हैं। लीजिए तैयार है हमारी मलाईदार रबड़ी। आप इसे इतनी आसानी से घर पे एक बार बना के देखिए, आप बाजार की रबड़ी खाना भूल जाएंगे और घर में ही सबको इतनी पसंद आएगी कि आपसे बार-बार बनवाने की जिद करेंगे। तो फ्रेंड्स, बनाएं, खाएं, एंजॉय करें। रेसिपी अच्छी लगे तो रेसिपी को Like, Share और आपके अपने यूट्यूब चैनल Maa ki rasoi Anju को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।